जय श्री कृष्णा, राधे राधे। आज हम सुनेंगे दशा माता व्रत कथा के पांचवें दिन की कथा। बोलिए दशा माता की जय हो। बहुत समय पहले की बात है, एक राजा के दो रानियां थीं। राजा एक रानी से बड़ा प्यार करते थे और उसे लक्ष्मी कहते थे, लेकिन दूसरी रानी को रानी होने पर भी कुलक्ष्मी कहा जाता था। एक दिन की बात है, लक्ष्मी रानी क्रोध में आकर लकड़ी का पाटा ले मैले से कपड़े पहनकर कोप भवन में जाकर लेट गई। तब राजा ने पूछा कि लक्ष्मी रानी कहाँ है, तो सब कहने लगे कि कोप भवन में है। राजा लक्ष्मी रानी के पास गए और पूछा कि तुम कोप भवन में क्यों पड़ गई हो, बताओ क्या चाहती हो? तो रानी कहने लगी कि मैं चाहती हूँ कि कुलक्ष्मी को देश निकाला दे दिया जाए। कुलक्ष्मी रानी थी, देश निकाला देने से राजा को बदनामी होने का डर था, इसीलिए उन्होंने सोचा कि रानी को पीहर छोड़ाता हूँ। राजा ने रानी को एक रथ में सवार किया और खुद घोड़े पर बैठकर रथ के साथ चलने लगे। एक जंगल में पहुंचे तो राजा ने रथ रुकवा दिया। पालकी ढोने वालों को कहा कि तुम जाओ यहाँ से। राजा रानी को उस जंगल में छोड़कर घोड़े पर सवार हो अपने महल में आ गया। कुलक्ष्मी बहुत देर तक राजा जी का इंतजार करती रही, क्योंकि राजा जी उससे कह गए थे कि तुम यहीं पर मेरा इंतजार करो, मैं थोड़ी देर में आता हूँ। लेकिन राजा जी तो वापस लौटकर आए ही नहीं। रानी को प्यास लगी तो वह रथ से उतरकर पानी की तलाश में चल दी। रानी ने आसपास पानी ढूंढा पर उसे कहीं भी पानी नहीं मिला। तभी रानी ने एक सारस के जोड़े को एक तरफ जाते देखा। रानी भी सारस के जोड़े के पीछे पीछे चल दी। चलते चलते एक नदी के किनारे पहुंच गई। रानी ने शौच आदि से निर्वृत्त होकर उस नदी में स्नान किया और वहीं पर पानी पीकर अपनी प्यास बुझा ली। वहां पर कुछ अन्य स्त्रियां भी स्नान कर रही थी। स्नान करने के बाद उन्होंने दशा माता का डोरा लिया। उनके पास एक डोरा बच गया। तब उन्होंने रानी से डोरा लेने को कहा। रानी ने पूजा की सारी विधि पूछी और डोरा लेकर अपने रथ में आकर बैठ गई। अब दशा माता रानी की परीक्षा लेने के लिए एक बूढ़ी माई का वेश बनाकर रथ के पास आई। रानी से कहने लगी, बेटी तुम कौन हो और यहाँ बेटी यहाँ पर बैठकर क्या कर रही हो? तब रानी ने बुढ़िया माई से पूछा कि पहले तुम बताओ तुम कौन हो? तब बुढ़िया माई कहने लगी कि मैं तो तुम्हारी मौसी हूँ। तब रानी उसके गले लगकर रोने लगी और अपनी विपदा की सारी बात बुढ़िया माई को बता दी। तब रानी ने बुढ़िया माई से कहा कि अब तो मुझे केवल तुम्हारा ही सहारा है, तुम ही मेरी रक्षा करो। दशा माता की कृपा से उसी जगह पर एक माया का शहर बन गया। रानी के भाई भाभी सारा मायका वहीं पर प्रकट हो गया। रानी अपने पीहर के साथ मिलकर नौ दिन तक दशा माता का पूजन करती रही, कथा सुनती रही। दसवें दिन डोरे की पूजा होनी थी। उस दिन सवेरे उठकर दशा माता ने, जो कि उनकी मौसी के रूप में थी, रानी से कहने लगी कि नदी में स्नान कराओ, वहां पर तुम्हें एक सोने का कलश मिलेगा, तुम उसे ले लेना। जो डोली तुम्हें लेने आए उसमें बैठ जाना, किसी से कुछ मत पूछना, ये डोली किसकी है, कहाँ जाएगी, ये कलश कहाँ से आया, कुछ भी मत पूछना।
रानी नदी में स्नान करने गई। वहां स्नान करके बाहर निकली तो उसे सोने के कलश नदी के किनारे रखे मिले। उन्हीं के पास बहुत सुंदर सुंदर वस्त्र भी रखे थे। उन वस्त्रों को रानी ने पहन लिया। चलने को तैयार हुई तो दूर से डोली आती दिखाई दी। वह टोली में बैठ गई और अपने घर पहुंच गई। घर पहुंचकर उसने माया के परिवार की सब महिलाओं सहित दशा माता के डोरे की पूजा की, सुहागिनों को भोजन कराया। उसके बाद उसने अपने व्रत का भी पारण कर लिया। अब रानी अपने पीहर में आनंद से रहने लगी। इधर कुछ समय बाद राजा को अपनी रानी कुलक्ष्मी का ध्यान आया। राजा ने सोचा कि जिस दिन से रानी को जंगल में छोड़कर आया हूँ, उनका कोई भी समाचार नहीं मिला। चलकर देखना चाहिए कि रानी का क्या हाल है। मंत्रियों ने राजा को समझाया कि अब रानी से मिलना आपके लिए ठीक नहीं होगा, पर राजा ने किसी की भी बात नहीं मानी। घोड़े पर सवार हुआ और उसी स्थान पर पहुंच गया जहां रानी को छोड़कर आया था। राजा तो देखकर बड़ा हैरान हो गया। वहां पर तो घना जंगल था, पर अब तो यहाँ रमणीक बस्ती बसी हुई है, बहुत बड़े बड़े महल बने हुए हैं। तब राजा ने लोगों से पूछा, ये कौन सी नगरी है? तब लोग कहने लगे कि यह कुलक्ष्मी का नगर है। अब तो राजा के आश्चर्य का ठिकाना नहीं रहा। बार बार सोचने लगा कि क्या यह नगर मेरी रानी का ही है। राजा ने कुलक्ष्मी के महल के पास जाकर सूचना भिजवाई कि इस देश के राजा मिलना चाहते हैं। रानी ने राजा को पहचान कर मिलने से मना कर दिया, पर मौसी कहने लगी कि हिंदुओं में पति परमेश्वर होते हैं, तुम्हें यही उचित है कि तुम यथाशक्ति उनका आदर सत्कार करो। मौसी के कहने पर रानी ने राजा जी को महल में बुलवा लिया। दोपहर को राजा भोजन पर कर रहे थे, तब राजा के साथ नाई भी था। रानी राजा और नाई को भोजन कराने लगी। पहली बार रानी ने नाई के पत्तल पर भोजन परोसा तो नाई ने रानी के पैर पर एक छींटा मार दिया। रानी को इस बात का कुछ भी पता नहीं चला कि नाई ने उसके पैर पर रायते का छींटा मार दिया है। रानी दूसरी बात दूसरी बार गई और कपड़े बदलकर फिर आ गई। राजा मन में सोचने लगा कि यहाँ पर तो बहुत सारी रानियां हैं, पर सबकी शक्ल एक जैसी है, मैं अपनी रानी को पहचानूंगा कैसे? तब राजा ने नाई से कहा कि यहाँ पर तो बहुत सारी रानियां हैं, मैं अपनी रानी को कैसे पहचानूं? नाई बहुत चतुर था। वह कहने लगा कि रानी तो एक ही है, पर वह बार बार कपड़े बदलकर हमारे सामने आ रही है। तब राजा ने नाई से पूछा, तुम्हें कैसे पता कि रानी एक ही है? नाई कहने लगा कि मैंने उनके पैर पर रायते का छींटा मार दिया था। वह तीन बार कपड़े बदलकर हमारे सामने आई, पर तीनों बार उनके पैर पर रायते का छींटा लगा था।
अगले दिन रानी ने राजा को अपने महल में बुलवा लिया। राजा को अपनी मेज पर बैठाकर खाने के लिए पान का बीड़ा दिया। पान का बीड़ा खाकर राजा पलंग पर लेट गया और रानी पैर दबाने लगी। राजा ने रानी से अपने किए की क्षमा मांगी और रानी को अपनी राजधानी में चलने को कहा। रानी कहने लगी कि आप मुझे अब किस मुंह से चलने को कह रही हैं? आप तो मुझे जंगल में छोड़ गए थे। आप तो दूसरी रानी के कहने में आकर मेरा त्याग कर चुके हैं। ये तो मेरी मौसी का किया धरा है, उन्हीं के कारण ये सब धन वैभव मुझे प्राप्त हुआ और मैं सुख से रह सकी, वरना आपने तो मेरा सर्वनाश ही कर दिया था। अब राजा ने रानी को बहुत समझाया, तब रानी कहने लगी कि मैं केवल एक शर्त पर आपके साथ वापस चलूंगी। आप मेरी मौसी से वरदान मांगेंगे कि यह नगरी आपकी राजधानी के पास पहुंचा दे, जिससे जब मेरा दिल चाहे मैं आपके पास रहूं, जब मेरा दिल चाहे मैं मौसी के दिए महल में चली आऊं। मेरी मौसी बड़ी ही दयालु है, संभव है वे आपकी बात मान जाएं। तब राजा ने दशा माता, जो कि रानी की मौसी के वेश में थी, उनसे प्रार्थना की। तब दशा माता ने राजा की बात मान ली और दोनों शहरों को पास पास स्थापित कर दिया, मानो एक दूसरे के ही भाग हों। राजा ने दशा माता की कृपा का फल जानकर पूरे शहर में ढिंडोरा पिटवा दिया कि सभी लोग दशा माता की पूजा किया करें, व्रत किया करें, दशा माता का डोरा लिया करें। हे दशा माता, जैसे आपने रानी कुलक्ष्मी पर दया की, वैसे ही सब पर अपनी कृपा दृष्टि बनाए रखना, सबकी मनोकामना पूरी करना। बोलिए दशा माता की जय हो।